नमस्कार, मैं रीना राजपूत और आप देख रहे हैं City24 Channel. आज हम मौजूद हैं फतेहाबाद से लगते गांव दौलतपुर में और हम आपको मिलाने जा रहे हैं एक ऐसी शख्सियत से जो इसने बहुत ही कम उम्र में बहुत नाम किया है और इसने इस सेक्टर में अपना नाम किया है सोशल वर्क। एक इन्होंने ऐसी मुहिम चलाई है जिसके बारे में दूर दूर तक इनका नाम फैला हुआ है। आइए इनसे जानते हैं कि क्या इनका सोशल वर्क है, कैसे ये जुड़े इससे, कहाँ से इनकी शुरुआत हुई थी। नमस्कार मैम।
नमस्कार, मेरा नाम Anju Verma है और जैसे कि आप दौलतपुर में हैं, मैं दौलत इसी गांव में पली बड़ी हूँ और लगभग मेरा जन्म इसी गांव में हुआ है। तो क्योंकि गांव का एक माहौल, जब गांव का नाम लेते हैं कि रूरल एरिया, और वहाँ से हम लोगों की माइंडसेट मेंटलिटी ऐसी बन जाती है कि हाँ वो एक ऐसा एरिया है जहाँ पे लड़कियों को पिछड़ा हुआ माना जाता है। और ये हकीकत भी है कहीं ना कहीं, क्योंकि लड़कियाँ नहीं बाहर निकल पाती है, वैसा माहौल उनको दिया जाता है, वैसा एनवायरनमेंट पैदा कर दिया जाता है। तो मैं भी ऐस, ऐसे ही माहौल से थी। ऐसा नहीं है कि मेरे पेरेंट्स मुझे अलो करते थे बाहर निकलने के लिए। मैं इसी गांव के एक स्कूल में, सरकारी स्कूल में पढ़ी लिखी हूँ और जब मैं जाती थी स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में, तो मेरे पेरेंट्स भी मुझे यही सिखाते थे, यही समझाते थे कि बेटा नीची गर्दन करके जाना और नीची गर्दन करके ही आना। और यहाँ से आने के बाद चार दीवारी में ही लड़की अपना नर्क स्वर्ग देखे तो ठीक है, अदरवाइज़ बाहर घूमने नहीं जाने दिया जाता, इवन अपने रिलेटिव्स के यहाँ भी नहीं जाने दिया जाता। तो मैं आपको ले चलती हूँ ठीक आठ साल पहले, जब मैं फिफ्थ क्लास में पढ़ती थी और यहीं के गांव के जो फिफ्थ तक गर्ल्स स्कूल है उसमें पढ़ती थी।
इसको हम कहानी की शुरुआत मान सकते हैं आपकी लाइफ की।
हाँ जी बिल्कुल, ये मेरी कहानी की शुरुआत है। मेरे सोशल लाइफ में एक पहला कदम मेरा कह सकते हैं। तो दिन कुछ ऐसे थे कि छुट्टियां थी और जून में एक महीने की छुट्टियां पड़ती है बच्चों की, जो कि स्वर्ग वो उन्हीं में देखते हैं, खेल कूद करना और बच्चों के बहुत अच्छे दिन होते हैं। तो हमारी छुट्टियां स्टार्ट हुई, पहला दिन हुआ, मैं घर पे आई, उछल कूद हम लोग कर रहे थे घर पे। तो मेरे पापा की बुआ आई हुई थी घर पे, तो उन्होंने मुझे ऑफ़र किया कि तुम एक महीना स्पेंड करने के लिए हमारे साथ चलो। तो मेरे लिए तो गोल्डन चांस था, सोने पे सुहागे वाली बात हो गई थी, क्योंकि ये कभी कहीं बाहर जाने के लिए किसी ने पूछा ही नहीं, क्योंकि उनको पता है अभी कोई जाने नहीं देता। लेकिन सडनली मेरे पापा ने भी बोला कि हाँ जा सकती थी, इसका मन किया तो फिर तो और चाहिए ही क्या था। तो मैंने बोला कि ठीक है, मैं मैं ज़रूर जाऊंगी यदि ऐसा मुझे लेने लेकर जाना चाहेंगे तो। तो उन्होंने बोला ठीक है अपना बैग पैक कर लो। मेरे इतना ज़्यादा खुश थी कि मैं बता नहीं सकती। यहाँ से वहाँ गए, शाम हो चुकी थी करीब, क्योंकि मैं ना उस रास्ते में सोचते हुए जा रही थी भी मैं मेहमान हूँ और तीस दिन के लिए वहाँ स्टे करने वाली हूँ।
तो तीस दिन में आप क्या क्या करेंगे वहाँ?
हाँ जी, तो एक आलीशान मेरा स्टे होने वाला है वहाँ पे।
जी जी।
मैंने कभी उनका घर देखा नहीं था कभी ऐसा। तो मैं गई लग, लगभग शाम हो चुकी थी, इवनिंग हो चुकी थी और चाय पानी पूछा मुझे, ऐसा नहीं पूछा नहीं था। शाम हो गई, रात हो गई, खाना वगैरह दे दिया और अगले दिन सुबह पाँच बजे मुझे उठा दिया। तो क्योंकि नींद से पहले उठा देते हैं तो आपको पता है कि कैसा रहता है।
एक मिनट आपको रोकना चाहूँगी, उस टाइम में आपकी एज क्या थी मैम?
हाँ जी। मैं दस साल की थी, फिफ्थ स्टैंडर्ड में थी।
ओके।
तो उन्होंने मुझे पाँच बजे उठाया और बोला कि चाय बना लो, उठते ही, कोई नमस्ते, कोई गुड मॉर्निंग नहीं, बोला चाय बना लो। तो मैंने बोला मुझे चाय बनाना तो नहीं आता, मुँह भी नहीं धोया था मैंने उठते ही। तो उन्होंने बोला कि हम बनाना सिखाएंगे आज, तुम चिंता मत करो, तुम्हारा लर्निंग डे है। तो मैंने बोला ठीक है, लर्निंग मतलब किसी भी एज में सिखाया जाए अच्छा है, ऐसा नहीं है कि कम एज में नहीं सीख सकते। मैंने बोला आज आज का लर्निंग डे है, चौबीस घंटे जैसे निकलते निकाल ले। चाहे साथ में खड़े होके बताए इतना चीनी डालना है, इतना चाय डालना है, बोल के मुझे बना दिया। उसके बाद में वो काम ख़त्म हुआ। फिर जैसे ही, जैसे कि झाड़ू निकालते हैं सबसे पहले चाय के बाद, झाड़ू निकालने में थोड़ा सा बैंड होके झुक के थोड़ा सा ऐसे निकालना है, कुछ रहना नहीं चाहिए पीछे, ऐसे करके मुझे सिखाया उन्होंने। थोड़ी दूर उन्होंने खुद निकाल के बताया, फिर मेरे को पूरा वो करने के लिए। और गांव में ऐसा नहीं कि छोटी छोटी जगह हो तो थोड़ी देर में निकल जाए, गांव में बड़े बड़े ग्राउंड टाइप का होता है तो बुरा हाल हो जाता है झाड़ू झाड़ू में, और बैंड ही रह जाती हो आप, और अचानक उठने की कोशिश करते हो तो तकलीफ होती है, कमर में दर्द होता है।
जी जी। कमर
तो उस टाइम मेरा ये था। तो उसके बाद में उन्होंने सब्जी बनाने के लिए वो कटवाना स्टार्ट किया। चाकू चलाना नहीं आता कि उसको छोलें कैसे, और जैसे ही आलू छीलने के लिए मुझे बोला, और वो जो दल होता है वो ज़्यादा निकल रहा था मेरे से, तो उसमें भी डांटा मुझे, भाई यही तुम निकाल दोगी तो फिर आलू बचेगा क्या। तो मेरा पूरा वो रहा। और रोटी बनाने के लिए, क्योंकि भारत का नक्शा आज भी मुझसे बनता है <laughs> आज भी मैं गोल नहीं बना सकती, उस टाइम तो बहुत बुरा हाल था। तो ये सब चलता रहा पूरा दिन के साढ़े दस बजे रात रात के हो गए थे, वो फिफ्टीन फैमिली मेम्बर थे, रात के साढ़े दस बज गए, मेरा काम उसी में चलता रहा। और मैंने सोचा कि सर मेरा लर्निंग डे आज कंप्लीट हो गया, कल मेरा मस्ती डे स्टार्ट हो जाएगा, शायद इनकी रिवाज होगी ऐसे। तो उस दिन मुझसे पूछा सोने से पहले कि तुम सीख गई हो क्या आज का जो भी काम है। तो मैंने थोड़ा सा सोच के बोला सीख गई, क्योंकि मैंने सोचा सीख गई बोल दूंगी ना तो कल उठाएंगे नहीं सुबह सुबह, और कुछ बोले हाँ मैं सीख चुकी हूँ, कल मेरा लर्निंग डे स्टार्ट नहीं होगा।
कि आप सीख चुके हो।
मैंने बोला मैं सीख गई हूँ, खुशी से मैं, क्योंकि काम किया हुआ तो आराम से नींद भी आ जाएगी, ऐसा नहीं है कि नींद नहीं आएगी। सुबह फिर से पाँच बजे उठा दिया। और क्योंकि गांव में क्या होता है ना, अलार्म लगा के कोई नहीं सोता, जैसे कि गुरुद्वारे हो, मंदिर हो, अनाउंसमेंट से उठते हैं सब लोग, तो उन लोगों को तो आदत थी, मुझे भी उठा दिया।
बोले सीख तो तुम गई हो कल, अब करो खुद, और कहीं पे भी कोई दिक्कत हो तो मैं बता देना। तो उस टाइम मैं, मेरा जो एक्सप्रेशन था वो मैं बता नहीं सकती अभी, क्योंकि उस टाइम का एक अलग ही था। मुँह खुला का खुला, खुली की खुली, और आसपास देख रही हूँ कि बुआ चाचा सब खड़े थे, कुछ बोल नहीं सकती थी। तो खड़े होके कोई ऑप्शन नहीं है, आप कोई बहाना एक्सक्यूज़ेस नहीं दे सकते वहाँ पे सर दर्द का या उसका, क्योंकि घर से ऑलरेडी समझा के भेजते हैं अभी तुम रिलेटिव्स के यहाँ जा रहे हो तो सबका कहना मानना है, हाँ अच्छे से रहना, कोई शिकायत नहीं आनी चाहिए, पहली बार जा रही हो, ठीक है, अदरवाइज़ कहीं भेजेंगे नहीं आगे से।
अच्छे से रहना।
तो मैं तो बहुत बुरा फंस चुकी थी, <laughs> फर्स्ट टाइम मेरा पहला एक्सपीरियंस था। पहला दिन पूरा उसके अंदर गया, दूसरा दिन उसके अंदर आधा चला गया था। उसके बाद से जैसे थोड़ी देर के लिए जैसे कोई काम करके आप आराम से बैठते हो, मैं यहाँ वाह सांस लेते कि ये काम कंप्लीट हो गया, लेकिन उसमें वो नहीं था ना कि अ, कोई आ ही नहीं रहा था भी इसका अंतिम छोर कौन सा है। एक काम कंप्लीट हुआ, दो गाँव बता देते भी ये और करने हैं, उतना ठीक था, चल वो करवा रहे थे, ठीक तो नहीं था लेकिन बोलना पड़ रहा है। और तुरंत बोल दिया कि जो दादी थी बोल रही आना मेरे पैर दर्द कर रहे हैं, पैर वो दबा दो। मैंने कहा थोड़ी देर पैर कर, बार बार मैं पूछ रही हूँ एक एक मिनट में ठीक हो गया, ठीक हो गया। <laughs> तो मैं आधा घंटे तक उन्होंने पीछा नहीं छोड़ा, पैर फिर हाथ पे आ गए, फिर बोला थोड़ा सा ना ऑयल गर्म करके लिया, ऑयल गर्म करके अपनी बॉडी मसाज करवाई। तुरंत मेरे दादाजी देख रहे थे, उसको बड़ा मज़ा आ रहा है बॉडी मसाज करवाते हुए, उसने मैं ऐसे ए छोरी इधर आ, ठीक है, और वहाँ करके और मुझे उन्होंने बोला कि मेरा भी वो करो, पहले पैर दबाया, हाथ दबाया और वो सब करो। उसके बाद में उन पता नहीं लोगों को क्या आदत पड़ी, उन सब लोगों ने one by one one turn लगा ली, पहले ये मेरा, फिर मेरा, फिर मेरा। मतलब एक मैं क्या बोलूँ, मेरे रिलेटिव्स है, ठीक है, सच्चाई को छुपा भी नहीं सकते। तो मेरा वो सब सिस्टम चल रहा था। मैं गाली मैंने कभी सीखी नहीं थी और ना ही मुझे आती, और मैं पसंद भी नहीं करती, तो मैं कुछ ऐसा हो नहीं रहा था कि मैं करूँ क्या, ठीक है। करने का बहुत कुछ मन कर रहा था कि चिल्लाने लग जाओ, वो सब करने लग जाओ, सुनेगा कौन, एक थप्पड़ मार के चुप बैठा देंगे, तो कहीं जोर नहीं चल सकता ना, तो चुप रहने में भलाई थी, करते रहो। मेरा चलता रहा, लगभग बीस दिन मेरे बीत गए इन्हीं चीज़ों में। और उनके जैसे ज़मीन ज़्यादा थी तो वो लोग सुबह सुबह निकल जाते थे, ठीक है, खेतों में मिर्च वगैरह तोड़ने के लिए, वो सब चीज़ों कर, करने के लिए, तो मेरे को लगाए रखते थे। बीस दिन बीस दिन बीत गए। ना बच्चों का एक होता था पहले, अभी तो मैंने लेन देन खैर बंद कर दिया, लेकिन पहले क्या था कि बच्चों का एक शौक होता है, सुना हुआ था पड़ोस में कि जब भी आप रिलेटिव्स के यहाँ जाते हैं ना, वो एक एक जोड़ी कपड़ा दिलवाता है आपको। <laughs> तो मेरे मेरे को ये था कि चल काम तो करवाए, एक जोड़ी कपड़ा तो दिलवाएंगे। <laughs> तो कपड़े का सुनो क्या हाल था, उन्होंने एक टुकड़ा जो मिल जाता है सस्ते रेट पे और सेल से, होल सेल से, वो कपड़ा लेके आई, तो तोल का तोल का कपड़ा लेके आई, उसमें मेरा पेलर टाइप पता नहीं फिरोक बना था, पेलर ऐसा बना दिया था, हाथ में कटोरा देने की देर थी, मैं खड़ी हो जाती ना ईदी रोड पे तो कोई भी उसमें दे सकता है, <laughs> बिक दे सकता है। <laughs> शकल भी मासूम सी थी उस टाइम मेरी। <laughs> तो मेरा ये हाल हो गया था।
तो मैंने हाथ जोड़ के ऐसे ऐसे बोला कि मेरे को ये पहनने नहीं देते पेलर वगैरह ये सब वो सब तो ऐसे कर करके मैंने वो भी छोड़ दिया, मैं कुछ नहीं लेके आई। मतलब ये है कि एक एक महीने के लिए सर्वेंट सर्वेंट की मेरे को एक पेंशन भी नहीं मिली है, सैलरी नहीं मिली मुझे उस टाइम। तो मैं, मेरे बीस दिन बीत गए थे, दस दिन मेरे को और गुजारा करना था वहाँ पे। मैं सोच रही थी कि क्योंकि ये वो गर्म तवे पर किसी इंसान को बैठा देते तो कितना चौबीस घंटे होते हैं उसके लिए एक मिनट ऐसा लगता है। तो मेरा भी एक एक सेकंड मैं बार बार मैं घड़ी की तरफ देखती हूँ और जब ज़रूरत पड़ती है ना तो घड़ी की सुइयाँ जल्दी जल्दी जाती भी नहीं है, तो धीरे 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 होती है और जब आपको टाइम की ज़रूरत होती है तो फटाफट भाग जाती है। तो मेरे को बात समझ नहीं आई कभी भी। तो वो सब मेरे साथ चल रहा था, बहुत बुरा लग रहा था। मेरे पापा किसी कारणवश वहाँ गए, मेरे पड़ोस में दादी जी हैं, उनको पीलिए का झाड़ा डलवाने के लिए। मैं टू राइडर्स ऑलरेडी बाइक पे थे। मैं बहुत बुरे तरीके से रोने लगी कि मुझे वापस जाना है अपने गाँव में और मैं, मुझे काम मेरा कंप्लीट नहीं है स्कूल का, वरना डंडे पड़ेंगे मेरे और दस दिन में होएगा, अदरवाइज़ हो नहीं पाएगा।
अच्छा, ये एक्चुअली में था या मतलब आप वहाँ से निकलने का बहाना बना रहे थे?
निकलने का बहाना बना रही थी मेरा काम, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में लगभग पाँच दस दिन पहले का काम पहले ही बता देते हैं, तो काम उन्होंने मुझे बता दिया था, मेरा डन था बिल्कुल, ठीक है। तो मेरा काम कंप्लीट हो चुका था, ऐसे मैं आ नहीं सकती थी ना, तो मेरे को बहाना बना के जाना पड़ा। मैंने कहा भाई सच छुपाने के लिए कोई चीज़ ना, बचने के लिए झूठ सौ झूठ, एक झूठ भी बोला जाए वो सौ सच के बराबर होता है, ये मैंने सुन रखी थी बात, ठीक है। तो मैं आ गई जैसे तैसे करके रो रा के, ठीक है। और यहाँ पे आने के बाद मेरे मम्मी को मैंने सारी बातें बताई कि ऐसे ऐसे मेरे साथ स्टार्टिंग से लेके शाम तक ये सब हुआ है। तो मेरी मम्मी ने उनको बहुत ज़्यादा डांटा कि ये सब आप लोगों ने बच्चियों से क्यों करवाया। उसके बाद धीरे धीरे माहौल में रहे, क्योंकि मुझसे यहाँ पे काम नहीं करवाते थे। उस टाइम मैं भूल गई थी और इस एनवायरनमेंट में मिल गई थी वापस, खेल कूद करने लगी। कुछ महीनों बाद क्या हुआ कि सडन मेरे स्कूल में जो कुछ लड़कियाँ आती थी ढाणी से, उन लड़कियों को होमवर्क अनकम्प्लीट रहता था, डेली वो हैंड रेस करके चक्कर कटवाते थे उनसे। तो क्या होता था कि मेरे, क्योंकि मैं मॉनिटर थी, मुझे वो नहीं होता था, तो क्योंकि वो लोगों को डंडे पड़ते थे, तो मैंने एक दिन उनसे पूछा, उन लोगों की पंजाबी लैंग्वेज थी, मार खाने में मज़ा आता है क्या, पढ़ क्यों नहीं लेती हो? इतना सुना उन्होंने, तुरंत लग गई, क्योंकि वही बात है, कि जले पे नमक छिड़कोगे तो तकलीफ तो होएगी।
यही होगा।
तो उन्होंने मुझे इतना सुना, इतनी गालियाँ दी पंजाबी लैंग्वेज में, समझ नहीं आई, लेकिन वो कहते हैं ना एक्सप्रेशन वैसे होते तो समझ आ जाते भी, कुछ तो तेरे फेवर में तो नहीं है, खैर <laughs> तो गलत ही है कुछ तो। तो मैं बहुत बुरा हाल हो गया था, क्योंकि पहली बार मेरे सामने कुछ ऐसा हुआ था और मैंने कुछ बोल दिया था जिसके ऊपर मुझे कुछ सुनने को मिला था। तो उसके बाद में उन्होंने बोला कि उन्होंने वही चीज़ें मुझे मेरे सामने बताई जो मेरे साथ हुआ था बीस दिन, कि सुबह से लेके शाम तक घर का काम करते हैं, मेरे मम्मी पापा ने लोगों की ज़मीन ठेके पे ले रखी है, सुबह निकल जाते हैं, शाम को रात को आते हैं नौ दस बजे। तो इस बीच हमें पढ़ने के लिए टाइम नहीं मिल पाता, सारा घर का काम हमें ही करना पड़ता है। और यदि किताब खोल कर पढ़ने बैठ भी जाएँ तो घर का काम कौन करेगा, पापा ये बोलते हैं। तो इसलिए हमारे पास बिल्कुल टाइम नहीं मिल पाता, तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें पढ़ने के लिए टाइम दे देते हैं। तो मुझसे उन्होंने उन्होंने बोला कि हमारे घर पे इनफैक्ट पशु जो है ना वो भी हमारे ही हवाले है, उनको चारा डालना है, वो करना है, वो सब भी हमारे ही हवाले है, तो हम लोगों को पढ़ने का टाइम नहीं मिल पाता। और तुम्हें ज़्यादा ही चिंता है ना, हमें मार खाने में मज़ा नहीं आता है, तुम्हें ज़्यादा ही चिंता है हमारी पढ़ाई की, तो जाके मेरे मम्मी पापा को समझाओ, हमें मत समझाओ। मैं जैसे ही छुट्टी हुई पूरी, ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है स्कूल का यहाँ तक, आई गर्दन नीची करके घर तक पहुँची और बार बार मैं वो चीज़ें दिमाग में चल रही थी, जाके मेरे मम्मी पापा को समझाओ, हमें मत समझाओ, ये वो। तो मैंने मेरी मम्मी से शेयर किया, पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिला, वही सब सुनने को मिला। आदत सी पड़ गई थी उन दिनों में मेरे को सुनने की, तो मेरे को ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। पहला थप्पड़ मारो ना तो तकलीफ़ होती है, बार बार मारो तो वो पक जाता है बंदा। तो मेरा भी ये हाल हो गया था, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ रहा था, बट रोना तो आ ही जाता है ना, क्योंकि जब तक नदी सूखेगी नहीं तब तक पानी तो चलता रहेगा। तो मेरे पानी चल रहा था, मैंने आ, कि हुआ करूँ क्या, क्योंकि बाहर तो निकलने नहीं देते। स्कूल में भी ढाई बजे छुट्टी हो जाती थी, तीन यदि पैंतीस हो जाएंगे, दो पैंतीस, क्योंकि उनको पता है एक दो मिनट का ही रास्ता है, तो वो भी पूछने लग जाते हैं रास्ते में रुकी कहाँ थी। तो अब मैं कहाँ जाऊँ उनके पास, तो यहाँ से भी मैं बहाने, मतलब मेरा जो स्टार्टिंग एक दो साल है ना इस जर्नी में, मेरे बहाने से ही निकले हैं सारे के सारे, ठीक है। <clears throat> मैंने ये बहाना बना के घर से निकली कि मम्मी मैं मेरे दादा दादी से मिलने जा रही हूँ, उनका उधर घर था। तो मेरे मम्मी पापा ने मुझे बोला कि ठीक है चली जाओ, क्योंकि दादा दादी से मिलने के लिए महीने में एक बार कौन रोकता है। मैं चली गई, लेकिन मैं उनके घर पे गई थी, एक्चुअली मेरे दादा दादी के घर नहीं गई थी, उनको समझाने के लिए। उनका भी कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं था। तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हारे पतंग की डोर ढीली छोड़ रखी है, जिस दिन कट जाएगी उस दिन पता चलेगा, एसेट्रा एंड एसेट्रा। मतलब वही बात है ना, चलती नदी में एक बाल्टी पानी और सही क्या फ़र्क पड़ता है, इतना सुनने को मिल ही रहा है। तो ये सब होता रहा मेरे साथ। फिर मैंने स्कूल में जब टीचर से डिस्कस किया और कुछ और जो से एक एनजीओ थी सेव द चिल्ड्रन, वहाँ से कुछ सपोर्ट मिला, तो मुझे धीरे धीरे पता चला कि वो जो हो रहा है ना वो चाइल्ड लेबर है। उसके अंदर ना फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आप लोगों को जुर्माना पे करना पड़ सकता है और सिक्स मंथ प्लस आपको ना जेल हो सकती है यदि कोई करता है या करवाता है। चौदह साल से कम उम्र के बच्चे से कुछ भी नहीं करवा सकते आप। तब कुछ हौसला आया मुझ में कि जो मेरे को तकलीफ़ हो रही है वो कानून की नज़र में भी गलत है, ठीक है, मैं उसके लिए आवाज़ उठा सकती हूँ। फिर मैंने धीरे धीरे आवाज़ उठाना स्टार्ट किया, मैं उनके घर पहुँची, उनको समझाया अपने तरीके से, आ, क्योंकि सीधा जाके बोलती तुझे जेल करवा दूंगी तो मेरा बचना तो था ही नहीं। सीधा ये पूछा तेरे पापा का नाम बता क्या है, और पापा जेलर, मतलब घर पहुँचे और तुरंत सिस्टम कट गया। तो एक प्यार से समझाना पड़ता है, भी सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे। तो उनको तारीफ़ करते रहे करते रहे। पहले दिन जिसने पानी नहीं पूछा उस अगले दिन उसने भुजिया बिस्किट रख दिए सामने तारीफ़ करने से।
तो आ, मतलब खाते रहे, बातें होती रही। हमारे साथ एक दो और भी बंदे गए हुए थे साथ में। तो उन्होंने फिर उस चीज़ को समझा थोड़ा थोड़ा। जब बातों बातों में हमने बोला कि बच्चे क्या कर रहे हैं, कैसे कैसे चल रहा है और सारा दिन आप कहाँ जाते रहते हो, घर पे नहीं रहते क्या, ऐसे बातों बातों में ना पता चलता रहा। धीरे धीरे सारी बातें सामने आई। मैंने उनको एक एग्जाम्पल भी दिया पड़ोस का, क्योंकि न्यूज़पेपर में आता रहता है भी कि चाइल्ड लेबर हुआ है तो ये जुर्माना करना पड़ा उनको, वो हो गया। मैंने कहा ऐसे ऐसे ना इन आप तो अपने बच्चों को स्कूल तो भेजते हो, कुछ लोग ऐसे जो स्कूल भी नहीं भेजते, उनको पचास हज़ार रुपये का जुर्माना देना पड़ सकता है, छः महीने की कैद। इतना सुनते उनको ये लगा कि यदि हमारी बात नज़र में आ गई कानून के तो हमें तुरंत पचास हज़ार रुपये देने पड़ जाएंगे, कोई बीच में नहीं आएगा। तो क्योंकि मैंने पहले बोला था फिफ्टी थाउजेंड एक बहुत बड़ी अमाउंट है गाँव वालों के लिए, साल दो साल में वो लोग इकट्ठा करते हैं, तो वो क्यों दे वो जमा पूंजी। वहाँ से थोड़ा थोड़ा उन्होंने उस चीज़ के लिए एक पॉजिटिव अपने लिए सही करना स्टार्ट किया।
पॉजिटिव चीज़ आ गई।
उसके बाद में मेरा मन नहीं लगा, क्योंकि ये था कि एक तो इनको डरा के एक स्कूल में बच्चों का रुझान बढ़ा रहे हो कि आप कब जेल हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लेकिन एक एक्चुअल जे जो स्टडी के लिए वैल्यू है वो नहीं आएगी, ठीक है, भी वो चीज़ें ज़रूरी है या नहीं वो समझ में नहीं आएगी। तो मैंने उनको पीटीएम पे इन्वॉल्व किया, क्योंकि गांव के बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो ना पीटीएम को कुछ समझते ही नहीं है, लेकिन जबकि उनको अटेंड करना चाहिए। पीटीएम पे जब वो आए तब उनको पता चला चार लोगों के बीच कि आपके बच्चों का रिस्पॉन्स ज़ीरो है। तब उसको बुरा लगा और पता चला कि यदि पढ़ाई नहीं कर पाएंगे तो मेरी बेटी के आगे डॉक्टर नहीं लगेगा, मेरी बेटी के आगे टीचर नहीं लगेगा और इन्हीं के बीच में लगी रहेगी। तब उसने जो उसके पापा थे उसने घर जाके अपने बच्चियों को समझाया बुझाया और बोला कि तुम काम मत करना अभी, तुम्हारी मम्मी मेरे साथ खेत में नहीं जाएगी, घर पे रहेगी और तुम पढ़ने लिखने पे ध्यान दो और अगली पीटीएम पे मैं जाऊंगा, तुम्हारी स्टडी में इम्प्रूवमेंट मुझे मिलनी चाहिए। तो इससे ज़्यादा नहीं कहूँगी, लेकिन जो थर्टी थ्री परसेंट से मुश्किल से पास होने वाली लड़कियाँ सेवेंटी परसेंट क्रॉस करने लग गई। ये मेरी फ़र्स्ट अचीवमेंट थी मेरी लाइफ की, जिससे मेरी जर्नी स्टार्ट हुई और जहाँ से मुझे एक उजाला मिला कि अब मैं कुछ कर सकती हूँ, अब मैं तीर मार सकती हूँ। इस टाइप के स्टार्टिंग स्टार्टिंग कुछ करता है ना, अब ऐसे लगता है। तो धीरे धीरे मैंने मेरे गांव का सर्वे किया, पेरेंट्स को ये बोल के कि किसी से नोटबुक लेके आना है, फ्रेंड से, किसी से कुछ, थोड़ा टाइम ज़्यादा लग गया, ग्रुप स्टडी करनी है, ऐसा बोल बाल के। तो वहाँ से क्या हुआ कि ट्वेंटी फाइव अराउंड बच्चे मिले जिनको समझाया, जो कॉटन प्लकिंग में लगे हुए थे, नरमा चुगाई में बच्चे, उनको समझाया, स्टडी छोड़ के जो लगे हुए थे उनको स्कूल में मैंने रेगुलर किया, बहुत सारे पेरेंट्स को समझाने की कोशिश की।
इस बीच आप अकेले थे या आपके साथ कुछ और भी गांव के लड़कियां या कुछ और कोई और जुड़ चुका था?
मतलब ऐसे कोई परमानेंट नहीं था स्टार्टिंग से लेके वो तक, लेकिन ऐसे था कि कभी मेरे साथ कोई चला जाता, जैसे कई बार मेरे साथ दिव्या चली जाती, और कई बार कोई फ्रेंड चली जाती या इस टाइप का हमारा होता रहता था। ठीक है, ऐसे परमानेंट सब लोगों को डर लगता था थप्पड़ खाने से घर वालों के, तो परमानेंट कोई निकलता नहीं था। मेरे को ये था कि कुछ करना है उस टाइम, और बाकियों को इतनी सपोर्ट नहीं मिल पा रहा था क्योंकि वो सच बता रहे थे, मैं बहाने बना के निकल रही थी, बात इतनी थी। तो स्टार्टिंग में चलता रहा, ट्वेंटी फाइव अराउंड बच्चों के स्कूल में एडमिशन करवा दिए। उसी दौरान किसी और कोई और बंदा जो एक एनजीओ से जुड़ा हुआ था, तो उसने मेरी उस क्वालिटी को देखा, उसने मेरा ना अशोका यूथ वेंचर में मेरे लिए अप्लाई किया। वहाँ से पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया और बेंगलोर में मुझे सिलेक्ट किया और बेंगलोर में मुझे बुलाया गया। तो वहाँ पे मुझे सिलेक्ट किया गया कि पैनल डिस्कशन में मेरा इंटरव्यू हुआ, तो मैंने क्रैक किया उस इंटरव्यू को बहुत ही अच्छे तरीके से। उसके बाद हर तीन महीने बाद बेंगलोर में बुलाते थे और हमें ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाते थे। तब मेरा विज़न मिशन और क्लियर होता गया। मेरी चीज़ों को न एक एक मोती जो बिखरे पड़े थे वो माला में डलते गए डलते गए। तो उसके बाद क्या हुआ कि उन लोगों से सीखने को मिला। जब मैं प्रॉब्लम से डर रही थी तो उन्होंने बोला कि प्रॉब्लम्स, मैंने सोचती थी कि शायद मेरे साथ ही प्रॉब्लम हुई है, बाकी वहाँ की स्टोरी सुनी तो पता चला कि स्ट्रगल हर के, किसी की लाइफ में है, ठीक है। और स्ट्रगल नहीं करोगे, दो चार जैसे बंदे सुनाने वाले नहीं मिलेंगे तब तक आप सक्सेस नहीं हो सकते, ठीक है। और सक्सेस आपको मुफ्त में नहीं मिलती है, ठीक है, उसको सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है उसके लिए। आप पैसे कमा सकते हो कैसे भी किसी भी तरीके से, लेकिन जो सक्सेस है, जो आपका नाम फेम है, जो चीज़ है जो आप करना चाहते हो, वो आसान नहीं है करना। तो ये सब चीज़ें मुझे सीखी, फिर मेरा और और क्लियर होता गया। नेक्स्ट टाइम मेरे पापा मेरे साथ बेंगलोर में गए, तब वहाँ उन लोगों के बीच में उन, उन्होंने सीखा भी और बच्चे ऐसी जगह से आ रहे हैं, गाँव से आ रहे हैं, उनके भी थोड़े कितने वो है और उनके पेरेंट्स भी उनके साथ आ रहे हैं और कितना ओपन माइंडेड है, वो भी उनको ना पहनने के लिए कुछ रोक रहे हैं ना बोलने के लिए, तो मैं क्यों पीछे रहूँ। तो दस ऐसे बोलते कि हम हमारे बच्चियों के साथ हैं, इनको कहीं नहीं रोकते, और मेरे पापा ये बोलते मैं तो रोकूंगा, तो दिक्कत आ जाती है, इसलिए खुद का ही उनको वो हो जाता है। तो वो कहते कि मैं भी सपोर्ट में ही हूँ। तो मेरे पापा का वहाँ से मुझे सपोर्ट थोड़ा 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 मिलना स्टार्ट हुआ। उसके बाद में नाइन सितंबर टू थाउजेंड सेवनटीन को टेड टॉक के लिए मुझे इनवाइट किया गया। वहाँ पे मेरी बहुत ही शानदार टेड टॉक रही और पुणे में हुई थी वो। नाइन लोग अलग थे, मैं ही थी जो सबसे छोटी एज की थी। और वहाँ पे क्या हुआ कि मेरे लिए स्टैंडिंग ओवेशन मुझे मिली थी। तो वहाँ पे काफ़ी लोग जो आए हुए थे, ऑडियंस थे, वो लोग ऐसे नहीं थे कि कोई भी आके हो रहा है, जो ऑलरेडी कोई एंटरप्रेन्योर थे, कोई कुछ थे, उन लोगों ने मेरे पापा से जब बात किया, जब लंच ब्रेक हुआ कि आपने अपनी घर में हीरे को पैदा किया है, उसको कभी रोकना मत, इस पक्षी को ना उड़ने उड़ते रहने देना, इसके लिए लिमिट नहीं है, आकाश भी इसके लिए लिमिट नहीं है। तो मेरे पापा के ना दिमाग में थोड़ी थोड़ी बातें घुसती चली गई। मैं भगवान को साइड बाय साइड बोल रही हूँ, भगवान तीन चार बंदे को और भेज दे जो बोलते रहे मेरे पापा को। मेरे पापा की पूरी जो चीज़ है ना वो पूरा चार्ज होनी चाहिए मेरे पापा, और माइंडसेट पूरा क्लियर हो जाए, हाँ ठीक हो जाए।
जब घर आए तो पूरे गाँव वालों ने मेरे लिए बहुत शानदार प्रोग्राम रखा था और मेरा welcome हुआ था, बहुत ही शानदार वीआईपी तरीके से मेरा welcome हुआ था और फर्स्ट प्रोग्राम था वो उस दिन का। उसके फिर मैंने ये सोचा, क्योंकि अलग अलग इन्वायरमेंट अलग अलग प्लेटफॉर्म पे जाने के बाद मेरे को पता चला भी जो प्रॉब्लम है ना, समस्याएँ जो चल रही है, वो सिर्फ मेरे गाँव में नहीं है, वो समस्याएँ हर गाँव में, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर राज्य में है, इंडिया के हर कोने कोने में, अदरवाइज अलग अलग वर्ल्ड में हर जगह, लेकिन थोड़ा थोड़ा एंगल चेंज हो जाता है, ठीक है। तो फिर मैंने क्या किया, मैंने एक टीम बनाने का सोचा कि क्यों ना टीम बनाई जाए। तब मैंने एट अक्टूबर 2017 को टीम गठन किया और मैंने उसमें मीटिंग की, सिक्सटी पर्सनस आए थे, सब लोग बोले हम तुम्हारे साथ हैं। जब उनको पता चला भी अंजू तो हमें घर घर लेके जाएगी, दूसरे गाँव में धूप में लेके जाएगी, तो वो ट्वेंटी रह गए। और ट्वेंटी में से मैंने सोचा ट्वेंटी और जाएँगे, फिर से अकेली रह जाएगी। तो फिर क्या हुआ, धीरे धीरे मेरे को ना इतना समझ आ गया, एक कहानी, एक कहावत है हरियाणा में, उतना बादाम खाने से अक्ल नहीं आती, इतना ठोकर और धोखे खाने से आ जाती है। तो मैंने इतनी ठोकरें तो खा ली थी, ठीक है, कि कभी इधर से उधर, कभी इधर से उधर। तो मैंने बोला कि स्टार्टिंग में मिक्सचर आया था हर चीज़ का, अभी कंकर पत्थर निकल गए जब छलनी से छांटा गया और कोहिनूर के हीरे हीरे बच गए, ठीक है। तो वो कोहिनूर के जो हीरे थे ना, अब वैसे लगभग थाउजेंड प्लस हमारे पास है, ठीक है। तो मेरा पहला तो जैसे एजुकेशन के प्रति मेरा प्रोजेक्ट चला था, उसके ऊपर काम करना स्टार्ट किया। वो ट्वेंटी से फिर बहुत सारे हो गए, सिक्सटी हो गए, अभी थाउजेंड प्लस हो गए। हम लोगों ने टीम बनाई जो डोर टू डोर सर्वे करती थी हर संडे को, और वहाँ पे जाके जैसे होता ना फ्रूट सेलर, हमसे
ये सर्वे आप अपने अपने गाँव में करते थे या अराउंड आसपास के सभी गाँव?
टीम बना के अलग अलग गाँव में जाते थे हम लोग, ठीक है। और मतलब कि अलग अलग गाँव में जैसे कि हम लोग टर्न बाय टर्न ऐसे नंबर लगा देते थे कि पहले इसके गाँव में जाएँगे। एक एक संडे को हम लोग चार गाँव भी निकाल लेते थे और दस गाँव भी निकले हैं कई बार हमारे। तो वो सब हमारा चलता रहा, उसमें बहुत सारे बच्चे सामने आए और एक एक का नाम निकल जाता ना, वो नहीं पढ़ रहा तो मैं अकेला थोड़ी हूँ नहीं पढ़ने वाला, फलाना नहीं जा रहा, वो नहीं जा रहा, वो पचास के और नाम गिना देता है, ठीक है। तो हमें पता चल जाता था भी हाँ हाँ यहाँ यहाँ, और वो खुद लेके जाता था उनके घर, भाई देखो ये लोग हैं। तो उनको ऐसा नहीं है कि और जैसे और होते हैं वो लोग क्या है सिर्फ मोटिवेट करते हैं भी स्कूल जाना चाहिए, स्कूल चले जाना, चले जाओगे ना, हाँ वो ये बोल के कि हाँ मैंने किसी को मोटिवेट किया, नहीं। हमारी टीम ने क्या किया, जैसे कि हम लोग संडे को गए, संडे को ये बोला आज आप लोग ना पूरे जो डॉक्यूमेंट्स है ना वो प्रिपेयर कर लो, उनकी एग्री करके डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर लो, मंडे को हम फिर से आएंगे हमारी टीम यहाँ और आपको गाड़ी में बैठा के स्कूल में एडमिशन करवा के लेके आएगी। तो मेरी पूरी टीम वहाँ फिर से जाती थी, उन सब बच्चों को इकट्ठा करती थी और स्कूल में जाके उनका एडमिशन्स करवाती थी। और उसके बाद इतना ही नहीं कि एडमिशन करवा दिया उसके बाद कोई लेना देना नहीं, टीचर्स के कॉन्टैक्ट नंबर जो उनकी इंचार्ज है, बाकायदे उनके पड़ोसी में जो पढ़ा लिखा है उनके कॉन्टैक्ट नंबर, बच्चा स्कूल जा रहा है या नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल को बच्चों की नीड होती है, क्योंकि स्ट्रेंथ कम हुई तो स्कूल बंद हो सकते हैं। तो वो लोगों ने क्या किया, जब भी टीचर को पता चला भाई तीन चार दिन से ज़्यादा बच्चा स्कूल नहीं आ रहा है, तो तुरंत हमें कॉल कर देता था।
और हमें इस तरीके से पता चल जाता तो हम लोग उन बच्चों से कांटेक्ट करते थे। इवन कुछ ही टाइम हमें ऐसी चीज़ों का वो हुआ है कि नहीं गए, अदरवाइज़ बच्चे खुद ही कॉल करके बता देते जी हमारे मामा की शादी है, हम तीन दिन नहीं जाएंगे, ऐसा ना हो कि हमारे टीचर कोई कॉल कर दे आपको। तो वो सब होता रहा। उसके बाद में क्या हुआ कि आ, मतलब हमारे ऐसे करते करते थाउज मतलब कि बहुत सारे बच्चों के हम लोगों ने एडमिशन करवा दिए। अभी तक सेवन हंड्रेड प्लस बच्चों के स्कूल में एडमिशन करवाए हैं।
अभी इसके अलावा आपके और कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं?
हाँ जी, एक तो मेरा जो ये है कि बच्चों को स्कूल भेजने का, उसमें लड़के और लड़कियां दोनों 700 प्लस स्कूल में बच्चों को भेजा है मैंने। एक मेरा चाइल्ड मैरिज का प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें मैंने 65 अराउंड बच्चों को जो बच्चियां थी जिनको रोका है उनकी मैरिजेस को, और आज वो पढ़ रही है। उसके अलावा जो यौन शोषण है, सेक्सुअल हरासमेंट, 15 प्लस केसेस, क्योंकि यौन शोषण ऐसा नहीं कि पूरा रेप हो जाए नहीं, क्योंकि छोटी से लेके 15 सेकेंड तक आप किसी लड़की को घूर कर देखते हो वो भी यौन शोषण के पहली कड़ी में आता है, आप उस पर केस कर सकते हो आप उसमें। तो वो केसेस मैंने हैंडल किए। उसके बाद में फीमेल फीटिसाइड का एक केस मैंने खुद हैंडल किया है और उसका कुआं पूजन भी हुआ था। उसके बाद जो हम लोगों के प्रोजेक्ट्स चले हैं, एक जो लेन देन बैन है वो दो चार महीने पहले ही हमारा चला है, ट्वेंटी सेवन जुलाई को ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो वो हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है। उस प्रोजेक्ट में और घूंघट प्रथा अब हमारा एक और प्रोजेक्ट हो गया जो इन्हीं दिनों में नया चला है वो, और आठ तारीख को ख़त्म ही हो गया घूंघट उन दस लेडीज़ का। तो जो दस लेडीज़ जिन्होंने घूंघट हटाया वो लेन देन बैन की वुमेन हेड है, और उन वो उनके नीचे ही अब दस दस लेडीज़ की टीम बनेगी और वो लीड करेगी। इन लेडीज़ का मेरा बहुत बड़ा प्लान है आगे लेके जाने का। मैं इनको इंडिया के हर एक कोने कोने में इनका मैं विजिट करवाना चाहती हूँ इन लेडीज़ को, ताकि इनको पता चले भी बाहर चीज़ें क्या है और अंदर, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों के अभी भी जो मानसिकता है वो इन्हीं चार दीवारियों में है कहीं ना कहीं। तो उसको ओपन करने का मेरा पूरा प्लान है जो बन रहा है हमारा। दिल्ली में लोगों को सम्मानित करने के लिए कॉल आ चुके हैं, इन लेडीज़ को वहाँ पे अवार्ड मिलेगा, तो वो सारी चीज़ें हमारी चल रही है। उसके अलावा जो हमारा मेंस्ट्रुअल हाइजीन का जो प्रोजेक्ट चल रहा है वो अब ऑल ओवर इंडिया में लगभग चल चुका है। उसके काफ़ी चीज़ें ऑनलाइन हुई है क्योंकि अभी तो ऑफलाइन तो कुछ कर नहीं सकते थे लॉकडाउन के अंदर।
मेंस्ट्रुअल हाइजीन का आप थोड़ा सा हमारे दर्शकों को उसका मतलब समझाइए।
मासिक धर्म जो पीरियड्स हम कहते हैं, आ, क्योंकि उसको स्टार्ट करने का मोटिव क्या रहा मैं उसके बारे में थोड़ा बताना चाहूँगी कि क्योंकि ना पता है हम लोगों ने जब देखा, सर्वे किया या किसी भी तरीके से, और इवन हम लोग खुद भी अवेयर नहीं है उतना ज़्यादा उस चीज़ को लेके।
जी।
स्टार्टिंग में कहीं ना कहीं जब स्टार्ट हुआ था तो हम लोगों के मन में भी ये था कि भगवान ने सारी बुराइयाँ हमें क्यों दे रखी है, ये लड़कियों की क्यों है, बच्चे को पैदा करे तो एक औरत दुखी हो, एक हर महीने वो औरत दुखी हो, क्योंकि उन टाइम में उनको बहुत पेन होता है, जबकि उसको कोई समझता नहीं है। तो वो ना जब तक उस चीज़ को, क्योंकि हम लोगों ने जब सर्वे किया तो पता चला कि उन दिनों में अब जो झुग्गी झोंपड़ियों के वो है, वो एक गंदा कपड़ा भी यूज़ करते हैं उस दौरान, और इनफैक्ट ऐसी ऐसी चीज़ें वो लोग यूज़ करते हैं क्योंकि उनके पास पैड्स नहीं है, क्योंकि वो लोग उस चीज़ के अवेयर नहीं कि यदि उन्होंने कुछ ऐसा चीज़ यूज़ किया जिसका साइड इफ़ेक्ट यदि हो जाता है तो बहुत बुरा उनकी पूरी बॉडी पे इफ़ेक्ट पड़ सकता है, और वो उनको नहीं पता था। इनफैक्ट एक चीज़ और है कि हम लोग जो पढ़े लिखे हैं ना, वो लोग भी अवेयर नहीं है कि होता क्यों है। और एक चीज़ और जो मेन है कि जब पीरियड्स आते हैं उन चार पाँच दिनों में लेडीज़ मंदिरों में नहीं जाती, मूर्ति को हाथ नहीं लगाती है, धूप बत्ती अपने छोटे छोटे बच्चे उनको कह कह के करवाती रहती है, जबकि उनको नहीं पता तो भी, क्योंकि मेरे को पीरियड्स आए हुए हैं। वो एक अंधविश्वास है, ठीक है। और एक म, एक मंदिर भी है जहाँ पे एक एक जो माता है, माता का मंदिर, वो उसी फेज में बैठी है, मेंस्ट्रुअल फेज में ही उसको पीरियड्स आए हुए हैं उस टाइम में, दूर दूर तक लोग जाके उसके माथा टेकते क्यों, ठीक है। तो वो सब था और इसको ना लोग समझ नहीं रहे हैं। जब मैंने उसके बारे में स्टडी किया, पता चला काफ़ी चीज़ें जब हुआ तो निष्कर्ष मैं पहुँची, वो क्या था कि पहले सदियों पुराना है, जब ये चीज़ें नहीं बाहर निकलती थी, अचार को नहीं छूती थी, मंदिर में नहीं जाती थी और किचन में क्यों नहीं जाती थी, क्योंकि पहले ना उन लोगों के पास सोर्सेज नहीं थे, रिसोर्सेज नहीं थे कि वो क्या चीज़ यूज़ करेंगे, पैड नहीं थे उन लोगों के पास, वो अवेयर नहीं थे। लेडीज़ को खुद को शर्म आती थी कि यदि यदि मेरे पीरियड्स आए हुए हैं और मैं एक जगह से दूसरी जगह जाऊंगी तो यदि वहाँ पे किसी को भी यदि खून दिख जाता है तो वो लोग ना मेरे, मुझे अच्छा नहीं लगेगा, लोग हंसेंगे या वो सब चीज़ें। तो उसने खुद ही अपना दायरा बना लिया। उन दिनों में मैं कहीं जहाँ पे सार्वजनिक जगह है, चाहे मंदिर हो चाहे कोई और, वहाँ नहीं जाऊँगी, ठीक है। एक एक स्पेशल उन्होंने मंदिर का बोल दिया, ठीक है। मैं अचार को नहीं छूँगी कि कुछ भी ऐसा हो सकता है, या मैं किचन में नहीं जाऊँगी क्योंकि किचन में खाना बनता है, वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ हो जाती है तो खाना नहीं खा खा पाएगा कोई। और तो ये सब चीज़ों से ना खुद को उसने अपना पीछे रखा। आज जब रिसोर्सेज आ चुके हैं, जब रीति रिवाजें बनते हैं ना, वो शॉर्ट ऑफ टाइम के लिए बनती है, कुछ टाइम के लिए बनती है, लेकिन लोग उसको वो भेड़ चाल में चलाते रहते हैं, चलाते रहते हैं। तो उसी का नतीजा ये है कि आज लोग मंदिर में नहीं जा पाते उन दिनों में, और अचार को नहीं छूती, क्योंकि वो ना मानसिकता पहले से बनी हुई है। तो उसको रोक करने के लिए एटलीस्ट ना जाए, जाए उनकी मर्जी है, पर उनको पता होना चाहिए कि ये स्टार्ट क्यों हुआ है, ठीक है, ये कुरीतियाँ क्यों स्टार्ट हुई है और आप लोग क्यों इस चीज़ का शिकार होते जा रहे हो, ठीक है। तो उसी चीज़ के लिए हम लोगों ने स्टार्ट किया है मेंस्ट्रुअल हाइजीन।
तो अभी बात करें डोनेशन की, क्योंकि अगर कोई फाउंडेशन चल रही है जैसे आपकी बुलंद उड़ान, तो टाइम टाइम पे खर्चे भी होते हैं। आपने कोई भी प्रोग्राम रखा तो उसमें खर्चा अमूमन सी बात है कि होगा, तो वो आपको डोनेशन क्या बाहर से आता है या फिर मतलब आपके गांव का कोई सपोर्ट मिलता है इसमें, या अलग-अलग स्टेट से या लोग आपके पास भेजते हैं डोनेशन?
जो डोनेशन है वो स्टार्टिंग के कुछ साल तो, तो मेरे पापा से चला है।
जी।
उसके बाद में मेरे को जैसे बीच बीच में अमाउंट मिलता रहता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल इनाम मिलता रहता है। अभी कुछ टाइम पहले ट्वेंटी फोर जो नवंबर को मेरे को फाइव लाख रुपीज़ मिले थे, तो वो है ना मैं इन्हीं में लगाती हूँ।
वो जो आप फाइव लाख रुपए बता रहे हो, क्या वो मतलब सरकार की तरफ से मिले या वो भी मतलब किसी फाउंडेशन या ट्रस्ट की तरफ से मिलता है?
एक श्री सत्य साई है, एक वो लोग अवार्ड करवाते हैं, वो एक फाउंडेशन कह सकते हैं, एक एक बहुत आ, उसका है, एक संस्था मान लो आप, बहुत बड़े लेवल की संस्था है जिसके अंदर अलग अलग कंट्री से सब लोग जुड़े हुए हैं।
जी।
तो उनसे मुझे गोल्ड मेडल और फाइव लाख रुपीज़ इनाम मिले थे। और उसके अलावा ऐसे डोनेशन के कुछ ऐसा रहा नहीं है, क्योंकि लगभग पूरे स्टेट से हमारे साथ लोग जुड़े हुए हैं, हर एक टाइप की, हर एक कंपनी के। तो जब भी ज़रूरत पड़ी है आ, उसकी, तो वो लोगों ने बेझिझक डोनेशन दिया है एक ट्रस्ट के तौर पे बुलंद उड़ान को।
अभी गांव की बात करें, जैसे अभी बात करूंगी मैं आठ अक्टूबर को आपका जो स्थापना दिवस था, उसमें आपका घूंघट प्रथा का था कि आपके ऑन the stage दस महिलाओं ने घूंघट प्रथा का त्याग किया था, तो उसमें आपको गांव की तरफ से कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा? गांव वालों ने आपका साथ दिया या फिर वही बात रही कि नहीं?
घूंघट प्रथा वाली बात बाकियों में तो ये था कि सबका सपोर्ट रहा था, घूंघट प्रथा वाले उसमें
क्योंकि एक मतलब काफ़ी टाइम से ये चलती आ रही है ये।
हाँ जी हाँ जी, काफ़ी सालों से।
हम्म।
अब जो ये लेडीज़ थी, इन्होंने बीस बीस सालों से ये लोग इतना इतना घूंघट करके घूम रही है, तो एटलीस्ट आप दो महीने की चीज़ को भी ख़त्म करो एकदम तो भी टाइम लगता है।
जी।
तो ये तो बीस साल की चीज़ हो गई। तो सपोर्ट की बात यदि घूंघट प्रथा वाले में करूँ तो मेरे गांव में दस परसेंट मुझे सपोर्ट मिला है, पाँच या दस परसेंट, बाकी नब्बे परसेंट हमारे सपोर्ट में नहीं है।
तो आपको क्या लगता है कि धीरे धीरे उनकी मानसिकता भी बदलेगी?
हाँ जी, बिल्कुल बदलेगी, पूरा बिलीव है। और इनफैक्ट वो खुद मजबूर हो जाएंगे बदलने पे, उनके दिल की आवाज़ जो आएगी वो। और उम्मीद है मुझे कि जो अगला प्रोग्राम मेरा होएगा अगले साल आठ अक्टूबर को, तो उनमें से फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट लोग की जो महिलाएं हैं वो घूंघट छोड़ दें।
गांव की औरतों से कितना सपोर्ट मिला है अब तक आपको?
औरत से भी नहीं सपोर्ट मिला है, इतने वही जेंट्स का वही लेडीज़ का सेम रहा है। टेन परसेंट में लेडीज़ या जेंट्स आ गए, बाकी नाइन्टी में सारे हैं।
जी।
सपोर्ट नहीं मिल पाया हमें।
जी।
तो अब तक आपका जो ये बुलंद उड़ान फाउंडेशन है, अपने हरियाणा स्टेट की बात करूँ मैं, यहाँ है या बाहर के भी काफ़ी लोग आपसे जुड़े हुए हैं?
ऑल ओवर इंडिया के आ, के अंदर है हमारी टीम के मेंबर्स और वहाँ पे कोई भी दिक्कत होती है तो लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं।
तो अभी मैं देख रही थी कि काफ़ी अवार्ड आपके पास आए हैं, बहुत अवार्ड है, तो ये आपको मतलब कहाँ कहाँ से, किसी ट्रस्ट से मिले हैं या सरकार द्वारा भी आपको सम्मानित किया गया है?
लगभग काफ़ी मंत्री से मुझे सम्मानित हो चुकी हूँ मैं, जैसे कि वॉलेंटियर अवार्ड मुझे U N O U N से मिला है और आई वॉलेंटियर अवार्ड मुझे मिल चुका है ऑर्गेनाइजेशन से मिला था। यूथ आइकॉन अवार्ड मुझे एक ऑर्गेनाइजेशन से मिला था और जो एक श्री सत्य साई अवार्ड है जिसके अंदर गवर्नमेंट के भी पर्सन थे और वो भी, वो मेरे को आदित्य बिरला की वाइफ राजेश्वरी बिरला से मिला था। और इसके अलावा जो Hindu business line young change maker award है, जो कि द हिंदू बिज़नेस लाइन में सबसे बड़ा न्यूज़पेपर है इंग्लिश का हिंदू, उसमें वो काफ़ी एक इंटरेस्टिंग और काफ़ी अच्छा बड़ा प्रोग्राम था दिल्ली में। उसमें डॉक्टर मनमोहन सिंह से मुझे अवार्ड मिला था और लगभग सारे अवार्ड की विनर मैं रही हूँ, जिस अवार्ड में मेरा नाम रहा है उसकी विनर मैं रही हूँ और उनसे मिला है। उसमें अरुण जेटली सर और काफ़ी मंत्री आए हुए थे बड़े बड़े और वहाँ पे एक यूनिक चीज़ ये थी कि सिर्फ तीन या चार ही लोग जो चीफ गेस्ट और गेस्ट है मेन मेन, उन्हीं को बोलने का मौका दिया गया था, अदरवाइज़ ऑडियंस के लिए वो नहीं था। बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म था क्योंकि प्रोटोकॉल्स वगैरह भी होते हैं। वहाँ पे एक स्पेशल कॉल हमारे लिए आई कि ऑडियंस एक और एक ऐसा शख्सियत हमारे बीच है जिसको सुनने के लिए इच्छुक है, तो please Anju come on the stage. So वो मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ रही है। स्मृति ईरानी मैम से द चेंज मेकर का अवार्ड मिल चुका है और कविता जैन जो है उनसे मुझे मिल चुका है लगभग। और जो रिसेंटली फोर्थ अप्रैल को मुझे जो M H R D sir हैं हमारे डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी, उन्होंने एक निमंत्रण भेजा था, तो फाइव फिफ्थ अप्रैल को उन्होंने शास्त्री भवन में काफ़ी अच्छा वेलकम करवाया हमारा। बहुत ही शानदार प्रोग्राम मेरा वहाँ रहा और उन्होंने आश्वासन दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से।
फिफ्थ अप्रैल को में भी वुमेन्स डे,
वुमेन डे था या वुमेंस डे था और उन्होंने आश्वासन दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कि जहाँ भी उनकी ज़रूरत हमें पड़ी तो वो लोग बहुत जल्द कोशिश करेंगे कि वो प्रोवाइड करवा सके और वो हमारे साथ हैं।
आने वाले टाइम की बात अगर मैं करूँ तो कितना चेंजेस और गांव को और हमारे समाज को चाहिए और किन किन मुद्दों पे आप आगे काम करने वाली हैं?
लगभग जो काफ वैसे तो ना धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग स्टार्ट करना है, एक एक मेन रोड पे मैं चली थी तो देखा कि झाड़ू लेके तो कुछ कुछ चीज़ों को भारी निकालते हुए स्टार्ट किया था, लेकिन धीरे धीरे बहुत और कंकर पत्थर मिले मुझे। जैसे कि बहुत कोई बाल विवाह की बुराई का एक कंकर मिला मुझे, एक चाइल्ड मैरिज का, एक चाइल्ड मैरिज तो हो गया, चल यौन शोषण का मिला, सेक्सुअल हरासमेंट का हो गया, फीमेल फीटिसाइड का कंकर मिला। तो ऐसे ऐसे करके ना बुराइयाँ मिलती गई। जैसे जैसे आप एक दो कदम और आगे करते हो, एक चीज़ को आप ख़त्म करने की कोशिश करते हो तो दो बुराइयाँ और खड़ी हो जाती है। तो हम भी ओपन चैलेंज लेके बैठे, कोई दिक्कत नहीं, जितनी बुराइयाँ आनी आ जाओ, हम सामना करने के लिए तैयार हैं। भाई जो भी बुराई टकराएगी ना वो धराशायी हो जाएगी, हमारा कुछ बिगड़ना है नहीं। तो इसी चीज़ के लिए ना बहुत सारी बुराइयाँ और भी जैसे जैसे हम लोग स्टार्ट किया है, जो जो चीज़ों का हमें पता चला ना उन उन पे हम लोगों ने तुरंत ही एक्शन लिए हैं। और हम लोगों ने अभी एक ना महिला को सशक्त करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वुमेन एम्पावरमेंट की हम बात करते हैं, वो हकीकत में है, ठीक है। आज आज पुरुष प्रधान समाज है हमारा, जिसके अंदर महिलाएं सशक्त नहीं हैं, ठीक है। एम्पावर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, मैं उसके लिए काम करना चाहूँगी वुमेन एम्पावरमेंट के लिए मेन तौर पर। और जो एक होता है कि डोमेस्टिक वायलेंस, उसके ऊपर मैं मेनली मुद्दा है जो काफ़ी है। और 90% महिलाएं गांव में ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा उनको किसी न किसी तरीके से कुछ टॉर्चर हो रहा होता है, चाहे वो किसी तरीके से कैसे ही हो रहा हो। तो उसके ऊपर मैं मेन काम करना चाहूँगी। आने वाले मेरे दो टॉपिक वुमेन एम्पावरमेंट और डोमेस्टिक वायलेंस रहने वाले हैं।
तो ये थी मेरे साथ फतेहाबाद से लगते गांव दौलतपुर से Anju Verma, जो बुलंद आवाज़ बुलंद उड़ान फाउंडेशन की फाउंडर हैं और लगभग 18 साल इनकी उम्र है। और हमारा चैनल इनके जज्बे को सलाम करता है कि इतनी छोटी सी उम्र में इतनी, इतनी इनकी सोच है, इतना इनका लेडीज़ को लेके जो सोशल एक्टिविटी है इनकी बहुत ज़्यादा है। हर एक मुद्दे पर ये खुल के बात करती हैं, चाहे जो भी मुद्दा रहा हो, और काफ़ी हद तक इन्होंने उसको रोकथाम के लिए भी बहुत कदम उठाए हैं। और आगे आने वाले टाइम में भी हम यही उम्मीद करेंगे कि ऐसे ही ये अपना काम करती रहें। तो हमारी तरफ से तो Anju Verma आपको सलाम है। धन्यवाद।
Thank you so much city channel का, जिन्होंने इतना सपोर्ट किया। और सीरियसली बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो सामने से आके बोलते हैं, सो दिल से thank you बोलना चाहेंगे हम पूरी बुलंद उड़ान टीम से।